नमस्कार श्रोताओं, मेरे मन के उद्गार में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। मैं Mangla, आपकी दोस्त। आज बात करते हैं साहित्य जगत के प्रख्यात लेखक, कथाकार के बारे में, जिनके लेखक, लेखन को हम सभी ने अपने शिक्षा काल में अवश्य ही पढ़ा होगा। मुंशी प्रेमचंद, जिनका नाम साहित्य के जगत में आदर सम्मान के साथ लिया जाता है, का जन्म 31 जुलाई 1880 में लम्हई गांव, वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ था। मुंशी प्रेमचंद यह उनका साहित्यिक नाम था। उनका वास्तविक नाम धनपत राय था। जब उन्होंने सरकारी सेवा करते हुए कहानी लिखना आरंभ किया, तब उन्होंने नवाब राय नाम अपनाया था। बहुत से मित्र उन्हें जीवन पर्यंत नवाब राय के नाम से संबोधित करते रहे। शायद कम लोग जानते हों कि प्रख्यात कथाकार मुंशी प्रेमचंद अपनी महान रचनाओं की रूपरेखा पहले अंग्रेजी में लिखते थे और इसके बाद उसे हिंदी अथवा उर्दू में अनुदित कर विस्तारित करते थे। 1931 के आरंभ में जब गबन उपन्यास प्रकाशित हुआ, प्रेमचंद की उपन्यास कला का यह स्वर्ण युग था। 1931 को प्रेमचंद ने अपनी एक और महान रचना कर्मभूमि की शुरुआत की, जो अगस्त 1932 में प्रकाशित हुई। 1932 में ही उन्होंने अपना अंतिम महान उपन्यास गोदान लिखा। अपनी अंतिम बीमारी के दिनों में उन्होंने एक और उपन्यास मंगलसूत्र लिखना शुरू किया था, किंतु अकाल मृत्यु के कारण यह अपूर्ण रह गया। प्रेमचंद और सिनेमा का आपस में रिश्ता भी बहुत रोचक है। आइए उसके बारे में कुछ जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं। प्रेमचंद हिंदी सिनेमा के सबसे अधिक लोकप्रिय साहित्यकारों में से एक हैं। कुछ कहानियों पर फिल्में भी बनी, जैसे सत्यजीत राय की फिल्म शतरंज के खिलाड़ी। 1935 में मोहन भवानी ने मिल मजदूर नाम की एक फिल्म बनाई। इस फिल्म में प्रेमचंद ने एक रोल भी किया था। फिल्म मजदूरों के बीच बहुत लोकप्रिय हुई, लेकिन अफसोस लोकप्रियता के कारण अंग्रेज सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया। प्रेमचंद के उपन्यास सेवा सदन पर बाजार हुस्न नाम से फिल्म बनाने का करार भी हुआ था। उन्नीस में गोदान पर त्रिलोक जेटली ने इसी नाम से फिल्म बनाई, जिसके हीरो थे राजकुमार और फिल्म में धनिया बनी कामिनी कौशल। यही नहीं, गबन उपन्यास पर भी 1966 में लोकप्रिय फिल्म बनी। 1980 में बना टीवी सीरियल धारावाहिक निर्मला भी बहुत पसंद किया गया। प्रेमचंद अपने अंतिम दिनों के एक वर्ष को छोड़कर 1934 से 35 जो उन्होंने मुंबई की फिल्म नगरी में बिताया, का पूरा समय वाराणसी और लखनऊ में गुजरा, जहां उन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया।
साहित्य सृजन करते रहे। भारतीय डाक विभाग की ओर से मुंशी प्रेमचंद की स्मृति में 31 जुलाई 1980 को उनकी जन्म शताब्दी के अवसर पर 30 पैसे मूल्य का एक डाक टिकट जारी किया गया। गोरखपुर के जिस स्कूल में वे शिक्षक थे, वहाँ प्रेमचंद साहित्य संस्थान की स्थापना की गई। उनकी पत्नी शिवरानी देवी ने प्रेमचंद घर में नाम से उनकी जीवनी लिखी और उनके उस व्यक्तित्व को उजागर किया जिससे लोग अनभिज्ञ थे। बेटे अमर राय ने कलम के सिपाही नाम से पिता की जीवनी लिखी। प्रेमचंद को समाज सुधारक के रूप में भी जाना जाता है। कहा जाता है प्रेमचंद हंसौर प्रकृति के मालिक थे। विषमताओं भरा जीवन हंस में हंसमुख होना एक बहुत ही बहादुरी का काम है। प्रेमचंद उच्च कोटि के इंसान थे। उन्होंने गांव की जीवन शैली पसंद थी। वे स्वयं भी गवई लिबास में रहते थे। आडंबर और दिखावे से मीलों दूर तमाम महापुरुषों की तरह ही वे अपना काम स्वयं करना पसंद करते थे। मुंशी प्रेमचंद का नाम साहित्य के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में अंकित हो चुका है। वह हिंदी कथा साहित्य के एक युग प्रवर्तक के रूप में हमेशा याद किए जाते रहेंगे। सादर नमन के साथ आपकी दोस्त Mangla. धन्यवाद।